हेलो गाइस, मेरा नाम है सार्थक और आप लोग देख रहे हैं modx tech. स्वागत है दोस्तों आप सभी का qna के एपिसोड नंबर टू के अंदर। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं यार, फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं।
लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं हमारे आज के स्पॉन्सर के बारे में, जो कि C D K offers dot com. अगर आप एक पायरेटेड या फिर अनएक्टिवेटेड विंडोज यूज कर रहे हो देन डेफिनेटली आप अपने सिस्टम को रिस्क के अंदर डाल रहे हो। C D K offers dot com website के अंदर आपको बहुत ही ज्यादा सस्ते प्राइसेस के अंदर Windows 10 Pro की लाइसेंस कीज देखने को मिल जाती है। तो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा इस वेबसाइट को चेकआउट करने के लिए। और यहाँ पर जितनी प्राइसेस है इसके ऊपर आपको ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। उसके लिए आपको कूपन कोड यूज कर रहा है modx20। फिर जब आप यहाँ से की को बाय कर लोगे फिर आपको जाना है Windows 10 Pro की सेटिंग्स के अंदर, देन एक्टिवेशन, और यहां पर आप अपनी की को एंटर कर देना और आपकी विंडोज हो जाएगी एक्टिवेट। तो इस वेबसाइट की जो लिंक है और जो कूपन कोड है ये सभी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, जाके जरूर चेकआउट करना, काफी अच्छी वेबसाइट है।
तो इससे पहले कि यार हम लोग वीडियो में आगे बढ़े, मैं आप लोगों से यार थोड़ी बहुत कुछ बातें करना चाहता हूं, कुछ दिल टू दिल वाला कनेक्शन बना के आप लोगों के साथ कुछ बातें जो है शेयर करना चाहता हूं। तो देखो यार, ऐसे कल मैं यार यूट्यूब चला रहा था और यूट्यूब के ऊपर मैंने एक वीडियो देखी जो कि हमारे बहुत ही ज्यादा एक रिस्पेक्टफुल पीसी क्रिएटर की तरफ से आते हैं, जिसके अंदर जो उन्होंने मेरी एक गलती को जो वो एड्रेस करा था कि आपने जो है वीडियो के अंदर ये वाली जो है गलती करी है। And I am really really very thankful कि यार मेरे को अपनी लाइफ के अंदर इतने सारे लोग मिले हैं जो कि यार मेरे को सपोर्ट करते हैं, एंड आप जैसे वेल विशर्स भी मिले हैं जो कि यार मेरे को इतना ज्यादा सीखने को जो है वो मोटिवेट करते हैं अपनी लाइफ के अंदर। So thank you so much यार इस चीज के लिए। सीख रहा हूं, आगे बढ़ रहा हूं, देन कभी कभी गलती हो जाती है, देन उससे और भी ज्यादा सीखता हूं एंड अपने आप को मोटिवेट करता हूं कि येस मैं अपने आप को जो है वो और भी ज्यादा इंप्रूव कर सकता हूं। एंड आफ्टर ऑल मैं अपने आप को इंप्रूव करूंगा तो भाई वीडियोस काफी अच्छी बनेगी, वीडियोस काफी अच्छी बनेगी, देन मैं आपकी लाइफ के अंदर और भी ज्यादा जो है मैं वैल्यू ऐड कर पाऊंगा। और किसी ने काफी अच्छा कहा है, the biggest teacher is our last mistake. मतलब आपकी लाइफ में जो आपने लास्ट मिस्टेक करी है वही सबसे ज्यादा जो है बिगेस्ट टीचर होता है आपकी लाइफ के अंदर। हम यूट्यूबर्स भी आर ह्यूमंस हैं, आप ही लोगों की तरह, we are not robots, we are humans. तो we also make mistakes and wise man तो वही होता है जो कि अपनी मिस्टेक से सीखे एंड अपने आप को इंप्रूव करे। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि आपने जो मिस्टेक करी, अगर आप उस चीज़ से कुछ सीखोगे नहीं अपनी लाइफ के अंदर तो वो यार एक सही चीज़ नहीं है। आपने अगर कोई मिस्टेक करी है देन उससे डेफिनेटली आपको सीखना चाहिए, वही एक वाइस मेंटालिटी कहलाई जाती है। बाकी यार आप ही लोगों का प्यार और सपोर्ट है जो आज हमारी फैमिली यार इतनी बड़ी हो पाई है। और यार मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं करा था कि मैं इतनी बड़ी मतलब फैमिली जो है वो बना पाऊंगा एक यूट्यूब के ऊपर। और सब यार आप ही की तरफ, आप ही को जाता है कि मतलब यार कैसे बोलूं, मतलब कभी मौका नहीं मिला यार आप लोगों को एक स्पेशली वीडियो के अंदर बोलने का कि भाई थैंक यू सो मच इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए। और साथ ही साथ भाई मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ अपनी मम्मी को भी, क्योंकि यार मेरी मम्मी ने भी मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करा इस चीज़ के अंदर। वो मेरे को बहुत ज़्यादा यार मोटिवेट करती रहती है कि वीडियोस बना, और मतलब मेरे से काफ़ी पूछती पूछती रहती हैं कि यार तूने वीडियो में आजकल क्या बना रहा है, क्या देख रहा है। मतलब वो भी मेरे को काफ़ी जो है <laughs> मेरे चैनल के ऊपर एक्टिव रहती, देखती रहती है मेरे वीडियोस को। तो भाई मेरी मम्मी की तरफ से भी मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है एंड आप लोगों का तो भाई प्यार और सपोर्ट तो है ही। तो भाई दिल से शुक्रिया यार, सच में यार आप लोग अगर सपोर्ट नहीं करते तो आज हमारी फैमिली यार इतनी बड़ी नहीं हो पाती। हम लोग जो है काफी अच्छा कर रहे हैं और काफी आगे जाएंगे। आप सभी लोगों के प्यार और सपोर्ट की वजह से जो है ये सब पॉसिबल हो पाया है। मेरे जितने भी भाई लोग हैं, जितने भी वेल विशर्स हैं, आप सभी लोगों को जो है थैंक यू सो मच मेरी तरफ से। और स्टे होम स्टे सेफ, मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार आप सभी लोगों को। तो अब हम बढ़ते हैं फटाफट से हमारे Q&A की तरफ और एक एक करके हर एक क्वेश्चन का जो मैं आंसर करने वाला हूं। तो फटाफट से बढ़ते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। तो ये आता है मैक्ट्रॉन गेमिंग की तरफ से, इन्होंने पूछा है from where to buy used PC components online except OLX in India. देखो यार ऐसा है कि मैंने ऐसी बहुत कुछ मार्केट जो है, बहुत मतलब लोकल मार्केट जो है, वहां पर कुछ कुछ ऐसी शॉप्स होती हैं जहां पर आप लोगों को जो है यूज्ड कंपोनेंट्स मिल जाती है। अब ये आपको जो है अपनी लोकल जो है अपनी मार्केट को जो है सर्च करना पड़ेगा, वहां पर देखना पड़ेगा कि आपको ऐसी जो शॉप्स कहां पे देखने को मिल जाती है। और फिर से बता रहा हूं, वहां पर जो है आपको ऐसे नहीं मिलेगा, मेरे तो, मेरे को तो नहीं लगता कि वहां पे आपको यूज्ड आर एक्स फाइव सेवेंटी आप जाके वहां पे बोलो कि भाई मेरे को यूज्ड आर एक्स फाइव सेवेंटी दे दो, यूज्ड टेन फिफ्टी टी आई दे दो, वो बहुत रेयर सिचुएशन होगा कि आपको वो वहां पर मिल जाए। ज़्यादातर जितनी भी ये शॉप्स होती है ना, ये आप लोगों को जो है पेंटियम वेंटियम या फिर जी फोर्टी वन वाले मदरबोर्ड आपको दे देते हैं। जो पुराने इंटेल के सिस्टम हुआ करते थे वो आपको जो है उनकी शॉप्स के ऊपर मिल सकते हैं। बट ऐसी कोई स्पेसिफिक शॉप नहीं है कि आप वहां पर जाओ और वहां पर बोलो कि भाई मेरे को ये वाला Graphics Card चाहिए, ये वाला यूज्ड में चाहिए, तो ऐसी तो कोई शॉप नहीं है। नेहरू प्लेस में भी नहीं है। बहुत लोग पूछते हैं भाई नेहरू प्लेस में है क्या, नेहरू प्लेस में भी नहीं है। तो अगर आपको यूज्ड खरीदना है तो भाई OLX से ले सकते हो, लेकिन चेक करके लेना। एक मेरी वीडियो है जिसके अंदर मैंने आपको अच्छी तरीके से बताया कि आप कैसे ऑनलाइन फ्रॉड होने से बच सकते हो जब आप कोई यूज्ड पीसी कंपोनेंट खरीद रहे हो OLX वगैरह से। तो वो वीडियो देखना चाहते हो तो वैसे आई बटन में मैं उसकी लिंक आपको दे दूंगा, तो आप उसको देख के जो है अच्छी तरीके से समझ सकते हो कि OLX से कैसे लेते हैं। ठीक है, तो कोई टेंशन नहीं है, OLX से ले लो यार, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट इन सभी इंस्ट्रक्शंस को जरूर फॉलो कर लेना जो कि मैंने आपको उस वीडियो के अंदर बताया है। बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आता है भाई आदित्य तिवारी की तरफ से, और ये पूछते हैं कि do you have any girlfriend. देखो यार ऐसा है कि किसी ने बहुत सही कहा है और बहुत ही अच्छा कहा है, ट्रेन और लड़की के पीछे कभी नहीं भागना चाहिए। ठीक है, तो मैं इस चीज़ का बहुत अच्छी तरीके से फॉलो करता हूँ। अब मैं अगर सीरियसली बताऊँ तो भाई बिल्कुल भी नहीं है। तो बढ़ते हमारे अगले सवाल की तरफ, तो ये आता है मैक्स ड्रॉप की तरफ से। इन्होंने पूछा है कि can I buy a PC with the specs you use for streaming and love your videos. देखो यार ऐसा है कि मैं जो स्पेक्स यूज कर रहा हूं वो किसी वजह से यूज कर रहा हूं। मैं अपने पीसी को अपग्रेड करना चाहता हूं और कर सकता हूं। I have the enough funds कि मैं अभी अपने pc build को अपग्रेड कर लूं, बट नहीं कर रहा हूं ड्यू टू सम रीजंस। अब क्या वो रीजंस है यार, वो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, मैं अपने पर्सनल रीजंस थोड़ी दूंगा इसके अंदर। मैं चाहूं तो अभी pc build कर लूं, बट नहीं कर रहा हूं, तो उसके पीछे कुछ रीजंस हैं। और मेरा पीसी भाई Ryzen 5 1400 यूज कर रहा हूँ, 4 कोर 8 थ्रेड्स का Processor है, इतनी अच्छी स्ट्रीमिंग वो नहीं करवा पाता है क्योंकि मैं स्ट्रीमिंग जो है कर चुका हूँ इसके थ्रू, तो नॉट एट ऑल रिकमेंडेड। ठीक है, मत करना। कम से कम एक Ryzen 5 1600 जरूर ले लेना स्ट्रीमिंग करने के लिए, और एक GTX 1660 Super लोगे तो बढ़िया, बाकी 1650 Super से भी कर पाओगे। बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, तो ये आता है अभिषेक हेम्ब्रोम की तरफ से। My question is when you started YouTube मतलब ये पूछ रहे हैं कि यूट्यूब कब स्टार्ट करा। देखो यूट्यूब जो है ना वो मैं टेंथ इलेवेंथ क्लास से कर रहा हूँ, बट वो ये चैनल नहीं है। मैं ऑलरेडी तीन चार चैनल बना के बंद भी कर चुका हूँ। अलग अलग बनाए थे मैंने यूट्यूब चैनल में। एक बार जो है मैंने एक मनी अर्निंग से रिलेटेड चैनल बनाया था, उसके अंदर मैं बताता था पैसे कैसे कमा सकते हैं ऑनलाइन, मतलब कुछ भी बकवास बोलता था उसके अंदर। मैं लिटरली सच में भाई उसके अंदर बकवास ही थी मेरी टोटल, क्योंकि मैं उसके अंदर पता है उसके अंदर मैं क्या बताता था कि भाई ये वाली ऐप डाउनलोड कर लो, इसके अंदर तुम कॉइन्स कमा सकते हो। तो यार <laughs> मेरे को तो हंसी आती है भाई इन ऐप्स के ऊपर, मतलब एक दो पाँच रुपए तुम कमा के भाई क्या ही कर लोगे। तो ऐसे कर करके मैंने बहुत चैनल बनाए थे। एक चैनल बनाया, बनाया था मैंने जिसके अंदर जो है आ, मोबाइल को जो है मैं ऊपर से फेंका करता था। <laughs> भाई मैंने बहुत उल्टे काम करे यार। मैं अपनी घर की छत पे जाता था, वहाँ से मोबाइल को फेंकता था नीचे ज़मीन पे, और फिर जब वो टूट जाता था, आ, तुमने देखा होगा एक टेक रेक्स करके एक चैनल है, वो क्या करता है वो मोबाइल को ऊपर से फेंकता है, मतलब इधर उधर से फेंकता रहता है अपने फ़ोन्स को। तो मैं उसी को देख के ना ऐसे करता रहता था। बहुत उल्टे काम करे यार मैंने। तो यही कुछ सीन है अपना। Bro which camera you used and which video editor and mic, तेरा एज क्या है? सबसे पहले एज बता देता हूँ भाई, एज है 19 ईयर्स ओल्ड और मैं 20 का बहुत जल्द हो जाऊंगा इसी साल नवंबर में। फर्स्ट नवंबर को मेरा बर्थडे आता है, तो मैं तब 20 ईयर्स का हो जाऊंगा। और रही बात भाई कैमरा कौन सा यूज़ करता हूँ, वीडियो एडिटर कौन सा और माइक कौन सा है, तो कैमरा मैं यूज़ करता हूँ सोनी की तरफ से A sixty four hundred with thirty M M का लेंस। और ये कैमरा जो है वो मैंने अभी लास्ट वीक ही परचेस करा है, आप ही लोगों की प्यार और सपोर्ट की वजह से। भाई फिर से बोलना चाहता हूँ भाई थैंक यू सो मच भाई इतना प्यार और सपोर्ट बरसाने के लिए। बहुत महंगा कैमरा है, बहुत लोग मेरे से प्राइस पूछ रहे थे, मैंने अपनी कम्युनिटी पोस्ट के अंदर शेयर करा था इस चीज़ के बारे में, बहुत लोग मेरे से प्राइस पूछ रहे थे। तो ये कैमरा मैंने परचेस करा है वन लाख फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, जो कि बहुत महंगा कैमरा है। और मैंने कहीं से पैसे नहीं लिए, कभी सोच रहा अपने घर वालों को परेशान करके लिया है, नहीं भाई अपने दम पे लिया ये कैमरा। और वीडियो एडिटर कौन सा यूज़ करता हूँ, वीडियो एडिटर मैं यूज़ करता हूँ अडोबी प्रीमियर प्रो। माइक कौन सा है, माइक है मेरा बोया का बी वाई एम वन, सस्ता सुंदर टिकाऊ, जो कि हर एक जना यूज़ करता है। बढ़ते हमारे अगले सवाल की तरफ, ये आता है एमडी बिलाल की तरफ से, भाई तुम्हारा न्यू पीसी के लिए बजट कितना रखा? देखो ऐसा है कि जो नया pc build करना मैं चाह रहा हूँ वो मैं अप्रॉक्स चाह रहा हूँ कि वन लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, मतलब एक लाख से लेके दो लाख के आसपास में। अभी जो मैं अपग्रेड करूंगा, मतलब अभी इसके बाद जो मेरा पहला पीसी जो अपग्रेड होगा, मैं सोच रहा हूं कि एक टेम्परेरी अपग्रेड मारूं अपने पीसी के अंदर, क्योंकि मेरा जो मन है वो मैं शायद चाहता हूं कि मैं डायरेक्टली टू लाख रुपीस का pc build करूं अपना, लेकिन मैं सोच रहा हूं कि फिलहाल एक टेम्परेरी pc build कर लूं, एक टेम्पररी एक Processor को अपग्रेड कर लूँ, टेम्पररी थोड़ा सा अपने Graphics Card को अपग्रेड कर लूँ, फिर बाद में और थोड़ा अच्छी तरीके से अपग्रेड कर लूँगा। फिलहाल इतना कर लेता हूँ, फिर जो वो टू लाख रुपीस का pc build होगा वो बहुत जल्दी आ जाएगा। अभी फिलहाल भी मैं कर सकता हूँ वैसे, बट मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि समझ रहे हो ना, वेट कर रहा हूँ छः सात महीने। अभी फिलहाल है मेरे पास पीसी, तो जो लोग के पास पीसी ही नहीं है वो ले सकते हैं। अभी मेरे पास तो पीसी है, मेरा काम चल रहा है भाई, तो मैं इसलिए थोड़ा सा वेट करके फिर करूंगा pc build, समझे। तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। तो ये आता है दिव्यांशु भीरू बहादुर की तरफ से, bro what are the disadvantage for B450 motherboard for supporting fourth gen Ryzen CPU। देखो यार ऐसा है कि जो फोर्थ जेन है राइजन की, पहले AMD ने मना कर दिया कि हम 400 सीरीज के मदरबोर्ड से सपोर्ट उसका हटा देंगे, बट फिर लोगों ने क्रिटिसाइज करा AMD को, बहुत ज़्यादा गालियाँ वाली पड़ी होंगी, पता नहीं कितनी पड़ी मेरे को तो नहीं पता, बट उनको गाली वाली पड़ी होगी। तो उन्होंने कहा कि चलो ठीक है यार, तुम भी क्या याद रखोगे, तुम्हें दे देते हैं भाई हम 4000 सीरीज का सपोर्ट। तो देखो ऐसा है कि जो तुम्हारा B450 motherboard है, देखो जो मेन प्रॉब्लम आई थी ना AMD को कि हम तुम्हें सपोर्ट नहीं दे पा रहे, वो था भाई बायोस चिप का साइज। बायोस चिप का साइज जो है वो काफी छोटा था, वो इतनी सी चिप के अंदर इतने सारे सीपीयूज का एक साथ सपोर्ट आपको नहीं दे सकते हैं। इवन जो मैं मदरबोर्ड यूज कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ MSI की तरफ से B450 gaming pro carbon AC WiFi motherboard. अब ये जो मदरबोर्ड है इसके अंदर मेरे को मिलती है सिक्सटीन एमबी की बायोस, और सोलह एमबी की बायोस के अंदर इतने सारे सीपीयूज का जो है वो सपोर्ट नहीं दे सकते हैं। तो इसीलिए AMD ने ये कहा है कि हम आपको सपोर्ट तो दे देंगे, आपको बायोस अपडेट आपको मिल जाएगा, बट अगर आपने उसके अंदर अपडेट कर लिया अपने मदरबोर्ड को तो आप सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर 4000 सीरीज को ही चला पाओगे, फिर आपको उसके अंदर जो बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी आपकी खत्म हो जाएगी। तो ये सबसे बड़ा मेन चीज है और मेन डिसएडवांटेज है। डिसएडवांटेज वैसे कुछ ही लोगों के लिए ही हो सकता है, अब देखो यार कुछ लोगों के लिए नहीं भी हो सकता डिसएडवांटेज, क्योंकि तुमने तो अपग्रेड कर लिया ना, अब तो तुम उसके अंदर 4000 सीरीज का सीपीयू चला रहे हो, अब तुमको कोई प्रॉब्लम थोड़ी है, अब तो अपग्रेड कर लिया, अब सालों साल चलाओ अपने पीसी को, कोई प्रॉब्लम है तुम्हें? अब ये थोड़ी तुम्हें चुल थोड़ी मच रही है कि मैं अपना जो 4000 सीरीज का सीपीयू से निकालूंगा, सेकंड जनरेशन का लगाऊंगा, थर्ड जनरेशन का लगाऊंगा, तो ऐसे तो करने नहीं वाले हो। तो मेरे जैसे बंदे को प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि भाई मेरा जो मदरबोर्ड है मैं इसके ऊपर अलग अलग प्रोसेसर्स को टेस्ट करना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं इसका बायोस तो अपग्रेड नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे मदरबोर्ड के अंदर मैं first second and third generation आराम से चला सकता हूँ। तो मैं इसीलिए इस मदरबोर्ड के अंदर तो अपना जो चलाना है वो चलाऊंगा ताकि मैं टेस्टिंग कर सकूं, और फोर्थ जनरेशन को चलाने के लिए मैं एक अलग से मदरबोर्ड लूंगा। तो ये वैसे कुछ लोग कह रहे हैं डिसएडवांटेज है, कुछ लोग कह रहे हैं एडवांटेज है, बाकी एडवांटेज तो नहीं कह रहे, कुछ लोग कह रहे हैं डिसएडवांटेज है, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं है, बाकी भाई लोगों के ऊपर डिपेंड करती है चीज़। तो why the name is ModxTech, any reasons behind it? Savage Battleground की तरफ से क्वेश्चन है। भाई देखो ऐसा है, बहुत लोगों ने ये सवाल मेरे से पूछा है, बहुत लोग मेरे से पूछते रहते हैं मेरे कमेंट सेक्शन के अंदर कि भाई तेरे चैनल का नाम जो है वो modx tech क्यों रहा है। देखो यार ऐसा है कि जब मैं अपना चैनल खोल रहा था उस टाइम मैंने सोच लिया था कि भाई कुछ अलग नाम रखेंगे। यार तुम देखोगे कि जितने ज़्यादातर यूट्यूबर्स हैं उन सबका नाम मतलब एक जैसा सा लगता है, मतलब टेक्नो लगा देंगे, अब जैसे किसी का भी नाम, तुम भाई इंडिया के अंदर कोई भी एक लड़का ढूंढ लो, लड़के का नाम ढूंढ लो, ये इस बात के ऊपर तुम्हें बहुत हंसी आने वाली है। तुम किसी एक लड़के का नाम ले लो, फॉर एग्जाम्पल वेदांत नाम ले लो जो कि बहुत कॉमन है, राहुल ले लो, और कौन कौन से नाम होते हैं, मुझे तो नाम याद नहीं आ रहे हैं। तो मतलब कोई भी एक नाम ले लो और उससे पहले टेक्निकल लगा दो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अपना ही नाम ले लेता हूँ, टेक्निकल सार्थक। अब तुम टेक्निकल सार्थक जाके ना यूट्यूब के ऊपर लिख देना, भाई तुम्हें इतने चैनल मिलने वाले हैं ना टेक्निकल सार्थक के नाम से। तो कुछ एक यूनिक नाम रखना था जिस नाम से मेरा एक इंस्टाग्राम बन जाए, जिस नाम से, जिस यूज, जिस नाम से मतलब वही उसी नाम का जो यूजर नेम मिल जाए इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, टेलीग्राम के ऊपर, मैं सब जगह जो एक ही नाम से प्रेजेंट हो सकूं और सब जगह वो अवेलेबल हो। तो ऐसा मैंने एक नाम ढूंढने की कोशिश करी, मेरे को फिर ये नाम मिल गया तो रख दिया। इसका कोई सेंस नहीं है इस नाम का, मतलब इस नाम का कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब मीनिंग नहीं है इस नाम का, बट ऐसे ही अच्छा लगा, कुछ डिफरेंट सा लगा तो मैंने रख दिया भाई नाम। और काफ़ी लोगों को वैसे पसंद आता है, बहुत लोगों ने और कुछ बहुत बड़े बड़े क्रिएटर्स ने भी बोला है कि भाई काफ़ी अच्छा नाम है यार आपके चैनल का। तो बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये आता है एलन की तरफ से, is your parent support for support you for your YouTube career, love you भाई। देखो ऐसा है कि मेरे पेरेंट्स मेरे को फुल सपोर्ट करते हैं, वो उन्होंने कभी मना नहीं करा मेरे को यूट्यूब करने के लिए। क्यों? क्योंकि देखो ऐसा है <laughs> मैंने उनको आफ्टर ऑल ये समझा दिया कि भाई देखो मैं जो कॉलेज की पढ़ाई कर रहा हूँ उसके बाद मेरे को इतना कुछ खास फायदा नहीं होने वाला है अपनी लाइफ के अंदर, बिजनेस ही करना पड़ेगा मेरे को आफ्टर ऑल अपनी लाइफ के अंदर, ताकि मैं थोड़ा सा ग्रो कर सकूँ। क्योंकि यार तुम्हें पता ही है कि हमारे इंडिया के अंदर एम्प्लॉयमेंट रेट बहुत लो है, इतनी आसानी से जॉब्स नहीं मिल पाती है। और साथ ही साथ मेरे को अपने ऊपर इतना पता था कि मैं कोई बहुत करोड़ों रुपए का पैकेज नहीं बना पाऊंगा अपने पढ़ाई के थ्रू, मतलब क्योंकि मैं पढ़ाई में कोई बहुत सुपर मास्टर नहीं हूँ। मेरी ट्वेल्थ के अंदर 84% थी साइंस स्ट्रीम के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी है, ठीक है। और टेंथ के अंदर थी मेरी 9 सी जी पी ए, उस टाइम पर सी जी पी ए हुआ करता था, तो 9 C G P A and 84% मतलब एवरेज साइज स्टूडेंट था, कोई बहुत खतरनाक लेवल का नहीं था। बट फिर भी साइंस स्ट्रीम के अंदर 84% आ गई भाई, बहुत है। फिजिक्स में 91 मार्क्स थे मेरे, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, क्योंकि फिजिक्स भाई काफ़ी पसंद थी यार मेरे को, फिजिक्स बढ़िया लगती है। तो बढ़ते हैं आगे और हमारा अगला सवाल है कि भाई अंकित कर्माकर की तरफ से, ब्रो क्या Ryzen 5 3600 का 3600X का प्राइस ड्रॉप होगा, प्लीज रिप्लाई। देखो जैसे कि मैंने अपनी वीडियो के अंदर बताया कि तुम्हें XT वेरिएंट्स जो वो आने वाले हैं, और जो कि एक्स वेरिएंट्स को इन जितने भी एक्स वेरिएंट्स है 3600X इसको जो है रिप्लेस करने वाला है, तो इसी की प्राइस के ऊपर वो XT वाला वेरिएंट आएगा, और जो एग्जिस्टिंग एक्स वाला वेरिएंट है मतलब 3600X इनकी प्राइस ड्रॉप होगी। तो जहां तक मेरे को लगता है और जो according to leaks and rumours इसकी प्राइस जरूर ड्रॉप होगी फ्यूचर में। तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। तो ये आता है अटानू माजी की तरफ से, इन्होंने पूछा है कि इस टाइम पे pc build करना ठीक रहेगा या फिर वेट करूं, फ्यूचर में प्राइस फॉल होगा या फिर राइज होगा। तो इसका जो सेकंड पार्ट है पहले मैं उसका आंसर करता हूं कि फ्यूचर में प्राइस फॉल होगा या फिर राइज होगा। तो देखो ऐसा है कि मुझे नहीं लगता कि फिलहाल जो प्राइसेस है वो बहुत टाइम तक यार नीचे जाने वाली है। अब ये जो मेरा पीसी है पीछे रखा है, इसके अंदर सोलह जीबी की रैम लगी हुई है, एट जीबी रैम की दो स्टिक्स है, Corsair Vengeance LPX eight GB RAM की दो स्टिक्स जो कि थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज की है। ये मैंने परचेस करी थी एक एक स्टिक दो हज़ार छह सौ रुपए की, मतलब दो हज़ार छह सौ रुपए भाई कुछ भी नहीं था उस टाइम पे।
और आज देखो मतलब एट जी बी रैम की अगर आपको स्टिक लेनी है कॉर्सेर की ही, तो वो आपको पड़ती है लगभग तीन हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार छः सौ रुपये की। तो मतलब तुम देख लो हज़ार हज़ार रुपये पर स्टिक जो है प्राइस बढ़ चुका है। और मुझे नहीं लगता कि ये वाली जो प्राइस है जो कि मैंने जिस टाइम पर लिया था उस प्राइस पर आने के लिए मार्केट को अभी काफ़ी टाइम लग सकता है। मुझे नहीं लगता कि ये जो ग्लोबली जो सिचुएशन चल रही है ये इतनी जल्दी ठीक होने वाली है, कम से कम छः सात महीने तक तो मेरे को नहीं लगता कोई वैक्सीन वगैरह आने वाली है इस वायरस के लिए। तो देखते हैं, फिलहाल मुझे नहीं लगता कि भाई प्राइस जो है वो फॉल होने वाले हैं, शायद बढ़ भी सकते हैं या मे बी कम भी हो जाए, कुछ नहीं पता। आगे बढ़ते हैं और इनका जो पिछला वाला जो क्वेश्चन था कि इस टाइम पे pc build करना ठीक रहेगा या फिर वेट करूं, तो देखो यार ऐसा है कि ये डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप का pc build अगर आपको करना है तो। अब देखो जैसे कि आपको पता है कि नेक्स्ट मंथ ही बताया जा रहा है कि काफ़ी सारी जो है चीज़ें लॉन्च करने वाला है एएमडी। हो सकता है कि एएमडी के एपीयूज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो है रूमर्स हैं कि अगले मंथ ही 16 जून के आसपास में इनके एपीयू लॉन्च होने वाले हैं 4000 सीरीज के। तो, तो अगर एपीयू वाला pc build करना है तो भाई वेट करो, नेक्स्ट मंथ इनके एपीयू आ रहे हैं, एपीयू के ऊपर उन वाले 4000 सीरीज के एपीयू के ऊपर बिल्ड करना, क्योंकि वो वाले जो एपीयू होंगे ना, बताया जा रहा है कि उनके अंदर आई जीपीयू की परफॉर्मेंस को बहुत अच्छी तरीके से इंप्रूव करा जाएगा। और रही बात भाई सीपीयू जीपीयू वाला अगर आपको pc build करना है, मतलब एपीयू वाला अगर आपको नहीं करना है तो, तो 4000 सीरीज के बारे में अगर मैं बात करूं एएमडी की तरफ से, तो वो बताया जा रहा है कि वो अक्टूबर के आसपास में लॉन्च होगी। तो लगा लो कि अक्टूबर में अगर लॉन्च होती है तो नवंबर या फिर दिसंबर तक आपको मिल जाएगी मार्केट के अंदर, इंडियन मार्केट के अंदर। और अगर मैं बात करूं इंटेल के बारे में, तो भाई इंटेल का तो पता है आपको टेंथ जेन इनकी आ चुकी है, तो अगर टेंथ जेन के ऊपर pc build करना है तो भाई आ चुकी है, कर सकते हो। शायद अभी इंडियन मार्केट के अंदर नहीं है ये, बट बहुत जल्दी वो मार्केट के अंदर अवेलेबल हो जाएगा। तो अगर इंटेल के ऊपर करना है तो भाई इंटेल का तो कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और रही बात अगर Graphics Card के बारे में, तो भाई Graphics Card के जैसे कि चलो एनवीडिया के बारे में बात कर लेते हैं। एनवीडिया की जो 3000 सीरीज है, अगर मैं 3080 वगैरह के बारे में बात करूं आरटीएक्स के, तो आरटीएक्स सीरीज के जो थर्टी थ्री थाउजेंड सीरीज के जो Graphics Card है, बताया जा रहा है कि वो ग्राफिक्स कार्ड्स अगस्त के अंदर लॉन्च हो जाएंगे, जो कि अगस्त बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है, आने वाला है। तो अगर वेट कर सकते हो तो भाई वेट कर लो, क्या पता अगस्त के अंदर लॉन्च हो जाए, अच्छे Graphics Card मिल जाएंगे, क्योंकि इस बार बताया जा रहा है कि परफॉर्मेंस काफ़ी इंक्रीज होने वाली है, अच्छी खासी इंक्रीज होगी परफॉर्मेंस, ठीक है। और बाकी तो भाई यही है, अगर कोई यूज्ड यूज्ड Graphics Card लेके pc build वगैरह करना था तो भाई यूज्ड कंपोनेंट्स को लेकर के, तो फिर तो भाई क्या ही प्रॉब्लम है, यूज्ड कंपोनेंट्स के ऊपर ही तो pc build कर रहे हो। और अगर मैं अपना ओपिनियन दूं कि आपको वेट करना है या फिर नहीं, तो देखो इसमें सीन क्या बनता है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा जल्द है, मतलब बहुत ज़्यादा अर्जेंसी है pc build करने की, तो कर सकते हो, ऐसी कोई खास प्रॉब्लम नहीं है। और हाँ, अगर आपको जीटीएक्स सीरीज का Graphics Card लेना है 1650 Super, 1660 Super, तो ले लो यार। मेरे को नहीं लगता कि अगस्त के अंदर जो इनकी जीटीएक्स सीरीज वाले Graphics Card आने वाले हैं, अगस्त के अंदर तो इनकी आरटीएक्स सीरीज ही आएगी, जैसे कि आरटीएक्स 3060, 3070, तो ऐसे करके इनकी आएंगे 3080, तो वही आने वाले हैं, जीटीएक्स सीरीज के नहीं आएंगे। तो जीटीएक्स सीरीज वाला Graphics Card के ऊपर अगर pc build करना है तो वो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आरटीएक्स के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हो तो भाई ज़रूर वेट करो, अच्छी खासी परफॉर्मेंस में इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल जाएगी। तो इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। तो ये है कि आप अपने haters को क्या कहना चाहोगे? भाई haters भी अपने भाई होते हैं, वो भी हमारी वीडियोस को देखते हैं और आफ्टर ऑल भाई अब वो हमारी वीडियो के ऊपर क्लिक करते हैं तो कुछ ना कुछ तो देखने आते ही होंगे ना, वो भी हमसे यार प्यार ही करते हैं, रिएक्शन तो देके जाते हैं वीडियो के ऊपर, भले डिसलाइक दबा के जाते हैं बट रिएक्ट करके जाते हैं वीडियो के ऊपर, तो वो मेन चीज़ है। पता है वैसे मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ये यूट्यूब का एल्गोरिथम है, अगर कोई वीडियो को डिसलाइक करे या लाइक करे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और अगर कोई रिएक्शन देता है ना वीडियो के ऊपर, मतलब लाइक डिसलाइक जो है उसको सिर्फ एक रिएक्शन में काउंट करा जाता है, उससे वीडियो की रैंकिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ता, वीडियो कितनी चलेगी उस चीज़ पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये मेरी मतलब ये मेरा लगभग तीन से लेकर चार साल का यूट्यूब पे एक्सपीरियंस है, मैं तब आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये जो लाइक डिसलाइक है ना, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर वो haters आते हैं ना डिसलाइक करके जाते हैं, उल्टा वीडियो को और प्रमोशन मिलता है, क्योंकि कोई व्यूअर आया वो वीडियो के ऊपर रिएक्ट करके गया है, तो उस रिएक्शन की वजह से वीडियो और आगे चलती है। और साथ ही साथ भाई वो क्लिक करते तो भाई ऐड भी आ जाता है, तो भाई थैंक यू सो मच, आप हमारी थोड़ा जेब को भारी भी करवा रहे हो। बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। ये आता है भाई अजय वर्मा की तरफ से। तो ये पूछते हैं आप अपनी वेबसाइट के लिए पार्ट्स कहाँ से बाय करते हो? भाई देखो ऐसा है कि मैं मेरे जितने भी पार्ट्स हैं मेरी वेबसाइट के लिए वो आते हैं नेहरू प्लेस से। नेहरू प्लेस के जितनी भी शॉप्स हैं, मतलब जितनी भी शॉप्स तो ज़्यादा बोल दिया, मतलब कुछ कुछ शॉप्स हैं जहाँ से मैं जो है सामान लेता हूँ और फिर उसको शिप करवाता हूँ। अब ऐसा है कि सिर्फ अभी करंटली एक ही ऐसी शॉप है जो कि अभी नेहरू प्लेस के अंदर करंटली वर्किंग है, मैं वहीं से सामान ले रहा था, बट वहां से सामान लेने में मेरे को पता नहीं क्यों इतने ज़्यादा इश्यूज आ रहे हैं, मैं शिपिंग नहीं करवा पा रहा हूँ, इसलिए मैंने वेबसाइट को जो मेंटेनेंस मोड के अंदर डाल दिया। अभी फिलहाल वेबसाइट मेरी डाउन है, वो इसी वजह से है, शॉप्स नहीं खुल रही यार नेहरू प्लेस के अंदर, वो खुलेगी तो मैं और भी ज़्यादा वेराइटी अपने जो है जो भी मेरा वेबसाइट है उसके ऊपर मैं और भी ज़्यादा डाल दूंगा। जैसे कि बहुत लोग कहते हैं भाई जोटैक के Graphics Card नहीं है, एसूस के Graphics Card नहीं है, वो सभी जो है आ जाएंगे। नेहरू प्लेस एक बार अच्छे से खुल जाए, सभी जितने भी कंपोनेंट्स है, अलग अलग छोटे से छोटा कंपोनेंट और बड़े से बड़ा कंपोनेंट, सभी चीज़ आपको मेरी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। तो थोड़ा सा वेट करो, थोड़ा अच्छी तरीके से शॉप्स एक बार खुल जाती है दिल्ली के अंदर, तो भाई वेबसाइट के अंदर जो है मैं थोड़ा सा अपडेट कर दूंगा और बता दूंगा आप लोगों को जब भी वेबसाइट दोबारा से जो है वर्किंग के अंदर हो जाएगी। और जितने लोगों का भी ऑर्डर पड़ा हुआ है पेंडिंग में है, बहुत लोग हैं जिनके ऑर्डर्स हैं, मैं तो भाई परेशान हो गया, इतने सारे ऑर्डर्स आ गए मेरे पास लॉकडाउन पीरियड के अंदर। तो अभी जितने लोगों के ऑर्डर्स हैं मैं धीरे धीरे करके निकलवा निकलवा रहा हूं, तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, थोड़ा सा वेट करो, मैं आपके ऑर्डर्स निकलवा रहा हूँ। थोड़ा काम है तो इसलिए मतलब थोड़ा टाइम लग रहा है, क्योंकि भाई समझ सकते हो ना यार, अभी सिचुएशन थोड़ी ख़राब चल रही है पूरी दुनिया में ही, तो थोड़ा सा प्लीज़ हैव पेशेंस, निकलवा दूंगा, थोड़े दिन में पहुंच जाएगा आप तक। वीरोत्तम कुलश्रेष्ठ, अब 162 कमेंट के बीच में मेरा क्वेश्चन कैसे आएगा? एनीवेज पूछने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि आप हमेशा कमेंट्स के अंदर जो है जवाब दे देते हो। Thank you so much Sarthak भाई। तो भाई देखो ऐसा है कि जिसको भी कोई भी क्वेश्चन होता है कमेंट कर दिया करो, मैं रिप्लाई हमेशा देता हूँ। और आप कह रहे हो कि इतने बीच के क्वेश्चन कहाँ से आएगा, भाई देखो उठा लिया, कुछ भी हो सकता है। तो बढ़ते हमारे अगले सवाल की तरफ। तो ये आता है द गेमिंग बॉय की तरफ से, how much money do you get from YouTube. तो ये वाला भी जो सवाल है ना, इतना ज़्यादा पूछा जाता है मेरे से कि भाई क्या ही बताऊँ, मतलब आप लोग सोचते हो भाई कितने करोड़ों रुपए कमा रहा है तू, बहुत ज़्यादा कमा रहा है। भाई ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं मिलता है। ये जो कैमरा भी लिया है आप दंग रह गए हो कि भाई इतना महंगा कैमरा कैसे ले लिया इस लड़के ने। तो देखो ऐसा है कि ये बहुत महीने जो है धीरे धीरे हम फंड्स को कलेक्ट करते हैं, तब हम थोड़े बहुत ऐसे गियर्स को खरीद पाते हैं। तो बहुत महीनों में थोड़े थोड़े अमाउंट को जब हम कलेक्ट करते हैं तो थोड़ी बहुत ऐसी हो जाती है। और रही बात की एग्जैक्ट कितना अर्न कर लेता हूँ, तो देखो यार कि मैं आपके सामने एक स्क्रीनशॉट डाल रहा हूँ, इस स्क्रीनशॉट को देख लो और आपको पता चल जाएगा कि अब तक में मैंने लाइफ टाइम की, मतलब ये लाइफ टाइम की, अब तक लाइफ टाइम में मैंने एडसेंस से, मतलब ये जो एड्स आते हैं वीडियो के ऊपर, मैंने कितना अर्न कर लिया। बाकी इसके अलावा भी थोड़ी बहुत चीज़ें होती हैं जिससे हम थोड़ा बहुत और अर्न कर लेते हैं, तो इतनी कुछ खास नहीं होती है। और ये जो लाइफ टाइम की अर्निंग मैंने दिखाई है ना, ये लगभग मेरी एक साल से भी ज़्यादा की है, तो तुम समझ सकते हो कि कितना कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है। बढ़ते हमारे अगले सवाल की तरफ, तो यह है प्रतिश नंदन की तरफ से, भाई लॉकडाउन में दिन कैसे कट रहे हैं? भाई लॉकडाउन में <laughs> ये वाले जो दिन है ना, ये काफ़ी सही जा रहे हैं वैसे। क्यों? क्योंकि बिजी रहता हूँ काफ़ी, वीडियो बनाने में ही पूरे दिन मैं लगा रहता हूँ। मेरे घर वाले भी कहते हैं भाई क्या ही कर रहा है, पूरे दिन वीडियो वगैरह देखता रहता है और बनाता भी रहता है। तो आजकल तो भाई यूट्यूब यूट्यूब चल रहा है, मैं तो पूरे दिन भाई काम में ही लगा रहता हूँ, कुछ ना कुछ करता ही रहता हूँ, ठीक है। तो ठीक जा रहा है वैसे लॉकडाउन, मेरा तो बढ़िया टाइम पास चल रहा है, मैं तो वीडियो बना रहा हूँ। क्योंकि जब नॉर्मल ज़िंदगी मेरी चल रही थी, कॉलेज जाना, कॉलेज से वापस आना, फिर उसके बाद जो है मैंने बांध रखा था भाई दिन में एक बार डेढ़ घंटे के लिए या फिर एक घंटे के लिए वर्कआउट ज़रूर करके आना है। तो फिर मैं जिम जाता था, फिर एक घंटे डेढ़ घंटे जो है वर्कआउट करके आता था जिम के अंदर, क्योंकि यार बढ़िया रहता है वर्कआउट करो ना तो फिर माइंड भी काफ़ी शार्प चलता है, काफ़ी बढ़िया चलता है, मतलब हेल्दी भी रहते हैं, काफ़ी अच्छा ही रहता है, फिजिक भी काफ़ी अच्छी रहती है, बॉडी वॉडी मसल वसल बन जाती है, बढ़िया हो जाते हैं। तो मैं वो भी काम करता था। और फिर उसके बाद फिर घर आओ, घर आते आते भाई छः बज जाते थे, फिर वीडियो बनानी है, उसको एडिट भी करना है, फिर अपलोड करना है कल सुबह के लिए, तो एकदम हेक्टिक शेड्यूल हो गया था। अभी मैं थोड़ा चिल रह के आराम से अपना काम कर पा रहा हूँ, तो बढ़िया है यार, मेरे को तो ऐसे कुछ खास प्रॉब्लम नहीं लग रही लॉकडाउन के अंदर। तो सर साइट नहीं चल रही आपकी, बताया मैंने आपको मेंटेनेंस चल रहा है तो उस वजह से। बढ़ते अगले सवाल की तरफ, विनीत राठौड़ कहते हैं भाई Ryzen three thirty three hundred X sixteen sixty super के साथ कैसा है? भाई ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी अच्छा सीपीयू है वैसे थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स, मतलब बढ़िया निकाला है वैसे ए एम डी ने। मोगली को जंगल चड्डी देने कौन गया था, गौतम कुमार भाई पूछते हैं। भाई पता नहीं यार गौतम कि मोगली को जंगल में चड्डी देने कौन गया था, भाई देख लो, पता नहीं कौन सी चड्डी पहनी थी उसने, उसके साथ एक शेर घूमता था ना मोगली के अंदर, उस शेर ने दी होगी उसको चड्डी। तो बढ़ते हमारे अगले सवाल की तरफ, तो ये आता है जय दर्जी की तरफ से, can I run my PC in eight GB RAM only when I play high FPS game, my PC has Ryzen five thirty four hundred G, can I play forty plus FPS in no more lag. जैसे कि आपने बताया कि आपके पीसी के अंदर थर्टी फोर हंड्रेड जी है, तो भाई डेफिनेटली आप काफी अच्छे फ्रेम रेट के ऊपर गेम्स को खेल सकते हो। पर्सनल एक्सपीरियंस से मैंने pc build करा था थर्टी फोर हंड्रेड जी का, एक अपने चैनल के ऊपर फीचर करा था और उसके मैंने बेंचमार्क्स आपको दिखाए थे, मतलब वो मेरे खुद के बेंचमार्क्स है, मैंने खुद खेला था गेम्स को, तो उसके बेंचमार्क्स अगर आपको देखने हैं तो वो वाले जो pc build है ना उसकी आई बटन में मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, जाके देख लो उस pc build को, आपको पता चल जाएगा थर्टी फोर हंड्रेड जी से हमको कैसी परफॉर्मेंस जो है वो मिल जाती है। और जैसे रही बात की आपकी इन एट जी बी रैम ओनली, अब भाई जितने भी ए पी यू वाले बिल्ड होते हैं ना, मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट करता हूँ कि आप अपने रैम को जो ड्यूअल चैनल के अंदर चलाओ। अगर आप में से कोई भी वीडियो देख रहा है ए पी यू वाला pc build करके बैठा हुआ है, रैम को ड्यूअल चैनल के अंदर कर लो, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। एट जी बी रैम की स्टिक है तो एक और एट जी बी रैम की स्टिक लगा के उसको सिक्सटीन जी बी कर लो, बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये जो ये वाली वीडियो है ना, इसके अंदर भी मैंने जो है लगा रखा था, मतलब सिक्सटीन जी बी रैम कर रखी थी ड्यूअल चैनल के अंदर, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है ड्यूअल चैनल रैम का जब हम ए पी वाला pc build करते हैं। बाकी नॉर्मली भी मिलता है, बट ए पी वाले बिल्ड के अंदर बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। बढ़ते हैं हमारे लास्ट और आखिरी सवाल की तरफ, तो ये आता है ए के क्रिएशन स्टूडियो की तरफ से, you taking YouTube as profession और एज अ साइड बिजनेस। भाई इसको मैं एज अ साइड बिजनेस ले रहा हूँ क्योंकि कुछ पता थोड़ी आज यूट्यूब है कल नहीं है, तो इसको एज अ साइड बिजनेस मैं ले रहा हूँ। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को यार अभी अभी लाइक कर दो। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।